पुज्य स्वामी रामदेव जी महराज के पावन सानिधी में एहमदाबाद के GMDC ग्राउंड में निशुलक योग शिविर का आश्यो भरम हुआ शिविर में गुज्रा सरकार के शिक्षा मंतरी श्री भूपेंसी चुडासमा मंतरी श्री वल्लब भाई एहमदाबाद के मेर श्री गौतम भाई शाह एवं ब्रह्मु कुमारी परिवार के बहन शिवानी ने अपनी उपस्थिती दर्ज कराई अथिती गणों ने दीप की टोक्री भेंट कर सवाशी का सम्मान सब्सक्राद शिविर में आए हजारों लोगों ने पुज्य स्वामी जी महराज से योग की दीख्षा ली योग्शिविर के ऊपरांत पुज्य स्वामी जी महराज एवं पतंजली योग समीति के वरिष्ट पताधिकारियों ने कार displ का मार्ग दर्शन करते हुए तृति अंतरराष्टिय योग शिवर को एतिहासिक बनाने का आवान किया योग के कुछ खास अभ्यास एक तो इंटरनेशनल योग डेपर योग का जो प्रोटोकॉल है उसको भी तो ठीक से करना है तो चलिए खड़े हो जाते हैं खड़े हो करके योग का जो प्रोटोकॉल है उसमें बेसिक प्रैक्टिसीज है जिस्से की हम योग में प्रवेश पा सकें तो वहीं से शुरू कर देते हैं सबका भ्यास भी हो जाएगा दोनों हाथ कमर के दोनों साइट गर्दन को आगे के और जुकाएंगे तो शुयास अंदर भरेंगे गर्दन को पीछे के और जुकाएंगे गर्दन पीछे के और जुकी भी थोड़ी फिर एक बार आगे जुका देंगे सहस्ता से करना जिनको चक्कर आते हो आखे खोल के करना गर्दन को आगे जुका लिए अब गर्दन को पीछे जुकाएंगे आगे के और जुकाएंगे ऐसे दो-दो बार कर ले अब दाहिने और गर्दन को जुकाएंगे राइट साइड में जम्री बाजोमा गर्दन ने वाड़ो मेरे से विपरीत आपकी गर्दन हो राइट साइड में गर्दन को चुकाया फिर बीज में रुख जाएगे अब गर्दन को बाई और चुकाई फिर से एक बार दाही नहीं और ये सहज अभ्यास है इसको सूक्षम्यायम करते है ग्रिवास अंचालन फिर बाई और अब गर्दन को दाई और घुमा करके दाई नहीं और देखेंगे राइट साइड में ऐसे घुमाईए राइट साइड में कंदे के उपर से देखें फिर बीच में रुख जाएंगे फिर लैप साइड से कंदे के उपर देखना है सर्वाइकस पलाटी स्पेन गर्दन में दर्दाज गोमन प्रोब्लम है उसके लिए अच्छे अब भ्यास है दाहे नहीं और फिर से और फिर बीच में थोड़े रुखते हुए बाई यह और अब गोल घुमा दीजे गर्दन को दो बार एक बार ऐसे क्लोकवाइज फिर दूसरी बार और फिर दो बार ही एंटी क्लोकवाइज यह एक ग्रिवा संचालन फुआ अब सकंदर संचालन करेंगे दोनों हाथों को पार्षो भागों से उठाएंगे पैरों में करीब चार छेंज का फासला जिसी कि आपका बैलेंस ठीक सी बना रहे दोनों हाथ एक साथ साइड से उठेंगे एक दोनों हाथ कंदों के बराबर अब उपर हाथ उठाएंगे हथेलिया उपर की और और दून हाथ उपर ले जाकर करके हाथों के अथेलियों का रुख बाहर की और आउट साइड में अथेलियों का रुख और उपर उड़ जा रीगे uitफेलियों का रुख और वर तानेंगे पंजो पर उट जाते और फिर नीचे हाथ आएंगे दो बहुत संदर किया सभी ने फिर से एक बार दोहराएंगे श्वास अंदर दोनों हाथ पहले कंधों के बराबर फिर हाथों के थेलियों को रुख उपर की और दोनों हाथ उपर उठ जाएं कानों के समाना अंतर कान से लग जाए हथेलियों को रुक बाहर की और ऐसे हाथ खोड़ी देर ही सस्थिते में रुखे फिर हाथ नीचे आजाए धीरे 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 दोनों हाथों को कंधों पर रखेंगे स्कंध संचालन हो रहा है ग्रिवा संचालन के बार दोनों हाथों को उपर उठाइए गोल गोल गुमाईए दूसरी दरफ से खिर, ऐसे दो दो बार ही कर लीजी ऐसे अधिक बार भी कर सकते हैं, पास मास दस दस बार भी कर सकते हैं लेकिन अभी आपको थोड़ा कर बार हैं दोनों हाथ नीचे, दोनों परों में थोड़ा फासला दोनों हाथ कंधों के बराब जरा दाएने हाथ को सामने से लेकर के आएंगे और बाएं कंधे पर ऐसे रख ले और बाएं हाथ पीछे एकदम सीधा, ऐसे देखे दोनों हाथ कंधों के समाना अंतर फिर बीच में रुकेंगे फिर दूसरी और से एक हाथ कंधे के उपर दूसरा हाथ पीछे सीधा, ऐसे पीछे वाले हाथ को देखे, कंधे के उपर से फिर बीच में रुक जाएंगे, फिर एक बार दोहराएंगे दैं हाथ को बाएं कंधे पर लाएंगे, पीछे वाला हाथ सीधा पीछे माले हाथ के अठेले का और उख नीचे की हो फिर दोनों हाथ कंधों के समाना अंतर फिर दूसरी और से फिर दोनों हाथ कंधों के समाना अंतर दोनों हाथ साइड में और हाथ नीचे अब दोनों परों में करीब चार इंच का फासला, दोनों हाँ सामने और थोड़ा नीचे जुके और नीचे जुक करके जैसे कुर्सी होती है न ऐसे, ये घुटनों के लिए बहुत अच्छा है जानो संचाले थोड़ा बैलेंस बना फिर उपर आजाए फिर से एक बार दोनों हाथ कंधों के बरावरी रहेंगे और ऐसे बैलेंस बनाएंगे फिर वापस आजाए हाथ नीचे ले ले अब दोनों पैर पास में रखे अब खड़े हो करके करने वाले बाच आसन करे बाच सरल है सबसे पहले ताणासन दोनों हाथों को पारशो भागों से उठाईए और सिर के उपर रख दीजिए हाथों की अंगलियों को इंटरलोग करके अब शास अंदर भरके हाथों को उपर के और तानेंगे एक उठाईए कौनिया सीधी पुरी बोड़ी की सेंटिफिक स्ट्रेचिंग हो जाती है फिर हाथों को सिर के उपर से लेते ही और नीचे ले आई है ये बोड़ी की स्ट्रेचिंग के लिए बहुत अच्छा है बोड़ी और माइंड के बैलेंस के लिए बोड़ी, माइंड, सौल, थौट्स, इमोसंस और एक्शन्स का बैलेंस यही तो है स्वस्थ जीवन का अधार तो दहिना पैर उठाएंगे वरिक्षासन के लिए जमना पग, राइट लेक को ऐसे उठाएए एड़ी उपर के और पंजा नीचे के लिए अब दोनों हाथ पार्शो भागों से उपर उठाएए बैलेंस बनाना पड़ेगा थोड़ा और दोनों हाथ कान से लग जाएए हाथ उपर हथे लिया आमने सामने एक दूसरे से मिली बात सुन्दर किया हैं सभी ने 99% रिजल्ट है करो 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 किरो मत हाथ नीचे जिन से नहीं हो पाता है वो इतनी चीटिंग तो करी सकते हैं माने पैर नहीं उठा तो हाथ तो उठेंगे बापु तो चलो दूसरे पैर बाया पैर मोड़िये एर उपर कि और पंजां नीचे कि और जंगा से लग गया पैर दोनों हाथ उपर उठेंगे और थोड़ी देर एकागर चिता हो करके कि शान्त चित्त हो करके रुकेंगे, बच्चों में कंसंट्रेशन बढ़ेगा इसके। इससे एक आगरता बढ़ती है। और आगे जुक करके माथा घुटनों से लगाएं। जिससे जितना बन पाए, जुक करके तो रहें। इतना तो सब कर पाते हैं, ये भी अच्छा है। कमरे जादा दर्द है तो अधिक मत जुकना। फिर दोनों हाथों को पुरुटाई आराम से और दोनों हाथों को पार्श भागों से नीचे लेगी आए। मैथड के साथ फॉलो करें हर एक चीज को। राइट मैथड। दोनों हाथ कमर के दोनों साइट में। पैरों में करीब आधा फिट का फासला। पौन चक्रासन तो सब नहीं कर पाते। आधा तो कर ही लेंगे। शुलाद अंदर भरके थ्तोड़ा पीछे जुक जाएं। जिनको चक्र बहत अधिक आते हूं वे अधिक मे जुक ना। जमें चैनको चक्कर आते हूं वे पहाई हो वन आख खोलके करें। चलिए, दोनों पैर पास में, अब त्रिकोनासन करें, तहिना पैर ऐसे साइड में लेके जाएंगे, तहिना पैर साइड में ऐसे साइड की तरफ ऐसे पंजा, घुटने सीधे दोनों ही, अब तहिना पैर नीचे ऐसे ले जाएंगे, नीचे ले जाते हो पंजे के पास ला जा उपर वाला हाथ कान के सीध में उपर वाले हाथ को देखेंगे उपर वाले हाथ के अथेली सामने की और नीचे वाले हाथ के अथेली भी सामने की और ऐसे देखें उपर वाले हाथ को इससे बैलेंस बनता है बहुत अच्छा साइड में बोडी को बेंड करने से फारवर्ड और बेकवर्ड बेंडिंग करने से बोडी का बैलेंस बहुत अच्छा होता है फिर वापस आ जाएंगे पैर पांस में अब बाएं पैर को अधिक्तम खोल लेंगे जितना खोल सकते हैं और पंजा ऐसे इस साइड में सामने वाले ये ये जो पैर है इसका पंजा सामने रहेगा ये जो पैर है इसको ऐसे ले लेंगे और ऐसे सीधा ठिकाई ये ऐसा अब ये बाया हाथ नीचे दाया हाथ उपर कंदे के सीध में कान के सीध में उपर देखेंगे, हाथ को अधेली का रुख उपर के, और सामरे आख, वाला हाथ, दोनों हाथों के अधेली का रुख सामरे के, और उपर वाले हाथ को ऐसे देखें, गुटने सीधे, फिर वापस, ये पांच असन करने से भी बोड़ी का अच्छा बैलन्स आजाता है, अब बैठ जाएए, बैठ करके, दोनों पैरों को तल्वों से मिलाईए, और दोनों हाथ के अंगलियों को इंटरलोग करके ऐसे पकड़ लीजिए, ये बोड़ी बैलन्सिंग के लिए करवा रहे हैं आपके अफ्यास, पंजों से तल्वों को मिला लिया, एडी पंजे मिले वे, और प्रियतन करते हैं कि घुटने जमीन पर टिक जाएं, ये हो गया बद्रासन, क्या हुआ बोलिये, बद्रासन, जिन से ये ना होता हो, तो पहले थोड़ा सा बटरफलाई करके ऐसे घुटनों को और हिप जोइन को रिलाक्स कर लेते हैं, तो फिर खुल जाते हैं तो हो ज कोई भी आसन करते हैं धंडासन में बैठ के करते हैं, भद्रासन के बाद अब वज्रासन में एडिया बाहर पंजे अंदर ऐसे बैठ जाते हैं, ये वज्रासन हुआ, क्या नाम है इसका बोलो, जोर चे बोलिये, वज्रासन, यहां हमारे विद्यार्थियों और यूकों से ले करके, हमारे सेना और अर्ध सेनिक बलों से ले करके, पुलिस, प्रसासन और हर वर्ग के, हर समुहों के भाई भेन हैं, एक बार सबसे पहले बच्चों का भिनंदर हो जाए, जो तीन बजे उठ करके आए, हमारे यहां पहांत ही होनहार, प्रज्यावान, मेधावी विद त्यार थी, और आप सब आपने से एक तरफ आपके सामने नीद थी, और दूसरी तरफ आपके सामने जीवन को सोभाग ये देने वाला विशय योग, सफलता देने वाला जो जियान है योग, उसको अपने चुना है, अब देखी, वज्जरहसन में तो ऐसे बैठते हैं, दो तो हो जाता है उष्ट्रासन दोनों हाथ ऐसे कमर पर लगें पंजे खड़े करके रखें पहले और थोड़ा पीछे जुखें आर्ध उष्ट्रासन थोड़ा ऐसा जुखें और कमर को उपर क्यों तारिक ये कमर के लिए गर्दन के लिए बहुत अच्छा अभ्यास हाथों से उपर धक्का देते हैं अब ऐसे धक्का दीजिए जैसे भी आपसे बन पाए कीजिए ठोड़ा पीछे दुखें और फिर जिनसे संभव हो पाएगा वे पूरा करेंगे जिनसे संभव नहीं हो पाएगा वे ये अर्ध ही कर लेंगे जो पूरा हो सके तो एक एक हाथ को ऐसे एड़ी पर रखेंगे गर्दन को पीछे तान देंगे कमर को उपर खीजिए उष्टास आए बैठ चाहिए आरामसे दोनों हाथ घुटनों पर अब दोनों हाथ एक साथ उपर उठाएंगे शशकासन करेंगे दोनों हाथ उपर और श्वास बाहर छोड़के आगे जुग जाएंगे तेलिया कोरिया माता जमिल पटिकाएंगे यह मस्तिस के लिए बहुत अच्छा भ्यास है दोनों हाथ उपर पेट की पीट की मास्पेशियों को अच्छा बनाता है बोड़ी का बैलेंस होता है दोनों हाथ खुटनों पर आ गए आगे जुखते हैं जुखने की हमारी संस्कृती है पेडों पर फल लगते हैं तो जुख जाते हैं हम जुखें धरती माता को प्रणाम करें अपनी पावनी परंपरा में हम शधावनत होते हैं धरती माता, माता, पिता और भणों की चरणों में जुकते ही हम आगी बढ़ते हैं आइए अब पैरों को थोगा खोल लीजिए और पैरों को ऐसे खोल करके दोनों हाथों को अब उपर उठाए उत्तान मंडू कासन करें ऐसे उपर उठा करके अब दहिने हाथ से बाएं कंधे को पीछे से छोईए बाएं हाथ से दहिने कंधे को ऐसे ऐसे स्वेड़ और उपर हाथ कान से लगे वे हो पूरा खी से पीछे दोनों हाथों को अपर उठाएंगे और नीचे लिए आएंगे अब पैरों को सामने खोले अब बात सेहज आसन है पेट के लिए पीट के लिए डैप्टीज के लिए भी अच्छा है वकर आसन दहने पैर को मोड लेंगे सभी दहने पैर को मोड लेंगे अब बाया हाथ से दहने पैर को क्रोस करते हुए उसको ऐसे जमीन पर टिका के रखेंगे इतना भी टिक जाए तो बहुत अच्छी बात है किसी की पूरी हथेली टिक जाए तो और अच्छी बात है अथवा गुटने के पास से ऐसी भी पकड़ सकते हैं और ऐसी घूम जाएं दहने कंदी से पीछी के और देखें फिर दूसरी और से पैर सीधा बैपैर मोड लिया है अब दहना हाथ क्रोस करके डालेंगे आप पंजे के बराबर में हथेली रख सकते हैं और क्रोस करके घुटने को भी पकड़ सकते हैं तरे से किया जाता है जितना जिससे बन पाए आप ऐसे छूके रखें बस जमीन पर हाथ को ऐसे बाएं कंदे से ऐसे देखना भी पैर सीधे कर देंगे अब सब मेरे साथ उल्टे लेट जाएंगे उल्टे लेटेंगे दोनों हाथ के हथे लिए एक दूसरे के उपर इसको मकरासन कहते है एडिया अंदर पंजे बाहर की ओर ठक गया होंगे थोड़ा आराम कर लेजिए दो चार स्वास लंबे लेते हैं छोड़ते हैं सहच हो जाते हैं सीधे लेट करके शवासन उल्टे लेट करके मकरासन फिस शाम के आसन होते हैं अब आपको पीठ के लिए बहाती महतोपन दो अभ्यास बताते हैं ये मिनिमम प्रैक्टिस है ठोड़ी जमीन पर भुजंगासन दोनों हाथ के हथेलिया छाती के दोनों साइड में ठिकी वी कोहनिया पार्शो भागों से छूती वी रिपके इसको टच करते हुए पंजे पीछी के और पूरे तने वे खड़े करके नहीं रखेंगे पंजो को लिटा करके रखेंगे पंजे पीछे खीच के रखेंगे पीछे से पंजे एडियम मिले हुए सास अंदर भरते वे सामने से उठेंगे नाभी तक उठाना है पूरा नहीं उठाना थोड़ा से बेंड की हुए कोन्यों फिर नीची आ जाते हैं दोनों हाथ जंगाओं के नीचे सलब हासन एक स्पाइनल कोड के लिए सारवाई कस्मलाटी स्पे इंसलिप डिश्क के शाटिका कमर में दर्द बहुत तरह की समस्याएं हैं स्पाइनल कोड की उन सब के लिए बहुत अच्छा है करोल रज्जू मिरुद्रंड के लिए ठोड़ी जमीन पर दोनों पैर पीछे से एक साथ उठाएंगे और जिनको हाथ आई वी पी की प्रॉब्लम हरनिया बैक एक और बहुत ज्यादा कमजोर यह वो एक एक पैर को उठाएंगे पीछे से और जो स्वस्थ हैं दोनों पैरों को ऐसे उठा दे सलभासन एक एक पैर से उठा सकते हैं और दोनों पैरों से उठा सकते हैं और अब सीधे लेट जाएंगे सीधे लेट करके सबसे पहले हम करेंगे कंधरासन इसको सेतु बंधासन भी कहते हैं दोनों पैरों को मोड़ लिया भुटनों से और बीच से उठा दीजिए बीच से पूरा उठा देंगे शांस बाहर छोड़कर के पेट को अंदर खीचिए इससे ना भी धरन पीच उटी अपने आप ठीक हो जाती गुजराती में पीच उटी खिसकी गयाम किया है अनि उधर उत्तर भारत में बोलते धरन डिग गई अंग्रेजी में बोलें तो जो हमारा सोलर प्लैक्स से उसका बैलेंस पेगड़ गया हिंदी संस्कृत में ना भी चक्र का संतुलन फिर नीचे लियाएंगे पैर सीधें दोनों पैर में लेए उत्तान पादासन पैरों को उठाएंगे थर्टी निग्री पर रोक करके रखेंगे फिर नीचे लियाएंगे 15-20 से लेकर कि ऐसे आधा मिनड़ तक रोक सकते हैं अब अर्द हलासन पैरों को उठाएंगे पैरों को उठाएंगे उठाएंगे 30 डिग्री पर और फिर 90 डिग्री पर सीधे पैर घुटने सीधे पंजेत नेवे ये इतना भी अभ्यास कर लेते हैं तो पेट अच्छा होता है फिर दीरे दीरे नीचे लिया ये साब अब दोनों परों को एक साथ मोड़ेंगे पवन मुक्तासन दोनों हाथ के अंगली कुट्रे लोक कर लेंगे घुटनों को दबाएंगे चाती से लगाएंगे और सिर उठा करके नासिका लगाएंगे एक उटने से पंजे नीचे के और दबा करके रखेंगे पैर सीधी अब आपको थोड़ी दिर सवासन कराते हैं पैरों में थोड़ा फासला दोनों हाथ जंगाँ से थोड़ी पर हाथों के थिले उख उपर की और सहथ हो जाएंगे यह आपको अभी कुछ बेसिक पॉस्चर से परिचित करवाया योग के प्रोटोकॉल में सूख शम्यायम और आसनों की रूप में इनका समाविश किया गया है प्रणायाम तो आपको पहले ही करवा दिया है अब आपको कुछ अतिरिक्त योगा भ्यास बताते हैं सबसे पहले मरकट आसन दोनों पैरों को मोड लीजिए अब आपको बहुत इमाहत पुणा अभ्यास बता रहें दोनों हाथ कंधों के बराबर खोल लीजिए दोनों हाथ कंधों के बराबर खोले हुए दोनों पैर मुड़े हुए घुट्टे पंजे पास में दहिनी और पैरों को जो काएंगे बाई और गर्दन घुमाएं यह मरकटासन बहुत जबरदस है जिनको भी कमर में दर्द हो वे भुजंगासन सरभासन यह मरकटासन और अर्धपवन मुक्तासन सिर्ने उठाना पूँ इतरा ही कर ले ना तो यह कमर दर्दा जर्चाग बीच में आ जाएंगे मरकटासन का पहला अभ्यास तीन अभ्यास है इसके तीन पोजिज मरकटासन के मंकी पोज इसको बोलते हैं दोनों पैर वीच में आ गए हैं मरकटासन का दूसरा अभ्यास भुटने पंजों में फासला दाहिनी और पैरों को जुकाएंगे बाई और गर्दन को घुमाएंग एक दिन में योगा अभ्यास से परीचा ही हो पाता है इसलिए हमने पूरा चार दिन का समय आपके लिए रखा है आपको पूरा योगी बनाना है घुटने पंजों में फासला अब बाई तरफ पैरों को जुकाएंगे बाया घुटना जमीन पर दाहिना घुटना पंजे के उपर मर्कटासन का यह दूसरा अभ्यास एक घुटना जमीन पर दूसरा घुटना पंजे के उपर चला जाता है जब घुटनों में फासला रख दूरी अंतर रखते वे इस अभ्यास को करते हैं पूरी गोम जाते हैं उपर से नीचे तक पूरी मेरुदंड का पूरा व्यायम हो जाता है यह अभ्यास हुआ मरकटासन का दूसरा भ्यास अब पैर सीधे पूरा निरोगी बनाना है आपको योगी बनाना है आपको सत्कर्मों में सहयोगी और इस राष्ट के लिए उपयोगी बनाना है आपको पैर सीधे देहने पैर उठाएंगे सभी राइट लेक को उपर उठाएंगे 90 डिग्री पर और इस देहने पैर को लेफ साइड में लेकर के जाएए लेफ साइड में ले जाएए अब गर्दन को देहने और गुमाई ऐसे करदन को दहीने और गुमा दिये फिर पैर को ओपर उठाए नाइटी डिग्री पर नीचे लिया आई फिर बाए पैर को उठाएंगे आज बड़े-बड़े क्रिकेटर्स हों, एक्टर एक्टर्स हों फिजिकल फिटनेस के बारे में जो भी थोड़ा बहुत ग्यान रखते हैं उनको मरकटासन का पता है पैर उपर उठाए पूरा नाइटी डिग्री पर अब इस पैर को लेफ्ट लेको राइट हैंड के पास लेकर के आईए जितने भी फिजियो थेरा पिस्ट हैं जितने भी डक्टर्स हैं जितने भी क्रिकेटर्स हैं खिलाडी हैं एथलिट्स हैं सब कर रहे हैं इसको क्योंकि कमर के लिए बहुत जरूरी है पैर उपर उठाए नीचे लेकर के आजाएए आपको ये बहुत जरूरी अभ्यास करवाया कमर के लिए फिर दोनों हाद जंगाओं के पास में नीचे एक-एक पैर को उपर उठाई नीचे लेकिया ये इससे भी कमर में दर्द अच्छा हो जाता है ये भी बहुत अच्छा है एक-एक पैर को भी उठाने है कमर रिलाक्स हो जाती है और एक-एक पैर से ऐसे पवन मुक्तासन घुटने को मोड़ा चाती से लगा दिया फिर दूसरे पैर को मोड़ा घुटने को चाती से लगा दिया सिरने उठाते है फिर दोनों पैरों को मोड़िये और गुटनों को चांती से लगा दीजी कमर के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है चल कमर का अभ्यास पूरा हुआ अब आपको बहुत जरूरी अभ्यास बताते हैं पेट के लिए एक तो पवन मुक्तासन फिर से कर लीजिए पेट के लिए पांच आसन बहुत जरूरी हैं दोनों पैरों को मोड लेते हैं दोनों हाथ के अंगले को इंट्रलोग कर लेते हैं आपको पैकेज दे रहे हैं पेट के लिए और ये पेट के लिए अच्छा है दोनों हाथ के अंगले को इंट्रलोग किया और गुटनों के उपर से पकड़ करके गुटनों को दबा दिया और ठादी से लगा दिया सिर उठा करके नासिका लगा देते कमर में दर्द हो तो सिर ना उठाना ये पवन मुक्तासर पैर सीधी फिर उतान पादासन दोनों पैरों को मिला करके उठा करके 30 डिग्री पर रोग करके रख देते हैं ये पेट के लिए नाभी के लिए धरन के लिए गैस कब्ज असिडिटी इंडाइज़सन के लिए बहुत अच्छा भ्यास है पेट एकदम अच्छा हो जाता है इससे स्वस्थ हो जाता है डाइज़सन बहुत अच्छा होता है गैस कब्ज असिडिटी दूर परती है अब नोकासन दोनों तरफ से सरीर को उठा देंगे दोनों हाँ जंगाओं के उपर पैर पी उठेंगे, सिर पी उठेंगा, दोनों तरफ से उठाईए दोनों तरफ से उठाईए और फिर नीचे आ जाते है और कंधरासन जो आपको पहले भी कराया था ये पांच आसन लेट करके कमर के लिए, पेट के लिए, पेंक्रियास के लिए, रैप्टीज के लिए बहुत अच्छे बीस से उठाईए, दोनों परों को घुटनों से मोड लीजिए कंधरासन, सेतुबंदासन भी इसे उठाईए, शौस बार छोड़ देंगे और पेट को अंदर खीचेंगे ये पेट के लिए, पेंक्रियास के लिए, पेट के लिए बहुत ये अच्छा अभ्यास ना भी धरन डिगी भी अपने आप ठीक हो जाते है पेट्स फ्रवासन थोड़ा कठीन है, दहना पैर मोड लेंगे पांजे से पकड़ लेंगे, पैर को खीचेंगे थोड़ा खीच करके और पैर के अंगुठी को नासिका से लगाते है थोड़ा कठीन है, पाहादा अंगुष्ट नासास परसास है फिर छोड़ दीजिए फिर दूसरी और से दोनों हाथ के अंगुलों को ट्रलॉक कर लेंगे पैर को खीचेंगे और खीच करके नासी का लगाएंगे गुटने अंगुटे से पादा अंगुष्ट नासास बरसा सर फिर दोनों पैरों से एक साथ थोड़ा कठीन होगा बच्च के लिए तो बहुत सरन है पैरों को तल्वों से मिला लिए और खीच करके पैर के अंगुठे से नासी का को लगाना पैर सीवे बाएं करवट लेते भी बैर जाए यह आपको पेट और पेन क्रियास के लिए जरूरी अभ्यास बताए वैसे पहले दिना में आपको बहुत कुछ सिखा दिया है पेट के लिए और पेन के आज के लिए बात ही जरूरी अभ्यास है ऐसे तो पांच अभ्यास में बैठ करके भी मंडूकासन श्रशकासन योगमुद्रासन वक्रासन और गोमुखासन ये मंडूकासन तो सभी अवश्य करें जड़ा देखिए सभी अंगुठा अंदर ले ले अंगुलियां उपर मुठियां बन ना भी के दोनोर मुठियां लगा दे और श्रास बाहर चोड़ करके आगे जुख जाएं और आगे चाती गुटनों से लगा दे गर्दन सीधी रखे फिर वापस आजाएं रुका करें लगभग आधा मिनट तक नीचे इसका दूसरा भ्यास सबाय हाथ के थिली नाभी के उपर दायां उसके उपर अश्यास बाहर चोड़के आगे जुखते हैं और पेट पूर अंदर दबा देते हैं आगे जुक करके कोशिश करते चाती घुटने उसे लग जाएं फिर वापस